हेलो एवरीवन, तो आज हम लेक्चर टू का आखिरी पार्ट कर रहे हैं, पार्ट फाइव, जिसमें हम Plate Tectonics के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो पहले हम जान लेते हैं प्लेट क्या है फिर से। ठीक है, तो जैसा आपको पता है कि अर्थ तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। इंटरनल स्ट्रक्चर जो अर्थ का होता है, बहुत बार बता चुका हूँ, पिछली वीडियोस में भी देख लीजिएगा कि सबसे ऊपर जो क्रस्ट होती है, सबसे ऊपर जो लेयर होती है वो क्रस्ट होती है, फिर मेंटल, फिर कोर होता है। ठीक है, तो जो क्रस्ट है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और ओशनिक क्रस्ट, वो प्लस अपर मेंटल पार्ट है, upper most layer of the mantle जो होता है, उन दोनों को मिला के ये बहुत सॉलिड, ब्रिटल सॉलिड फॉर्म में होता है, इसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। और ये फ्लोट करता है किसके ऊपर? एक एस्थेनोस्फीयर होता है जो कि सेमी लिक्विड फॉर्म में होता है, जो फ्लो कर सकता है, लेकिन ये भी सॉलिड के बहुत करीब होता है, लेकिन फिर भी ये फ्लो करता है ड्यू टू हाई टेम्परेचर। ठीक है, और ये अब, अब होता है सौ किलोमीटर जो मेंटल है उसके बाद से लगभग चार सौ किलोमीटर तक। ठीक है, डेप्थ होती है इसकी मेंटल में, ठीक है, एस्थेनोस्फीयर की। और ये जो लिथोस्फीयर है, जो ओशनिक क्रस्ट और अपर मेंटल से बना होता है या फिर कॉन्टिनेंटल क्रस्ट या अपर मेंटल से बना रहता है, तो ये डिवाइडेड होता है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में। ये लिथोस्फीयर ब्रेकअप होता है। ठीक है, देखो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, ये जो लिथोस्फीयर है वो इस तरह से ब्रेक हो रखा है। और आप यहाँ पर देखना कि जैसे ये अमेरिकन प्लेट है, ठीक है ना, इस तरह की प्लेट्स में डिवाइडेड। जब हम लिथोस्फीयर को ब्रेक कर देते हैं, या फिर जो, जो lithosphere in the broken form is known as plates, ठीक है ना, तो ये इसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, मेनली प्लेट्स बोला जाता है। ठीक है, सिंपल सी बात है, लिथोस्फीयर प्लेट्स क्या है, lithosphere in the broken parts is known as plates. ठीक है, तो जैसे यूरेशियन प्लेट्स है, ये इंडियन प्लेट है, ये अरेबियन प्लेट है, ये अफ्रीकन प्लेट है। ये प्लेट्स अलग-अलग नाम से इसलिए क्योंकि ये अलग-अलग जगह पे से ब्रेक हो रखी है अलग, अ, दूसरे प्लेट्स से। ठीक है, इसलिए इनको अलग-अलग नाम दिए गए हैं। टोटल जो प्लेट्स हैं लगभग हमारी लगभग छः मेजर प्लेट्स हैं और ट्वेंटी माइनर प्लेट्स हैं। ठीक है, मेजर प्लेट्स का मतलब जो ए साइज में बड़ी हो, जैसे Eurasian plate, North American plate पूरा एक, एक मेजर प्लेट माना जाता है इसको। ठीक है, हालाँकि यहाँ पर डिवीजन हो रखा है North American South American plate में, लेकिन अमेरिकन प्लेट ही माना जाता है। ठीक है, दो, तीसरी एक अफ्रीकन प्लेट, चौथी पैसिफिक प्लेट, पांचवी ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ठीक है ना, और सिक्स एंटार्क्टिक प्लेट। तो ये मेजर प्लेट्स मानी जाती है। ठीक है, उसके अलावा बहुत छोटी-छोटी प्लेट्स हैं जिनको हम माइनर प्लेट्स भी बोलते हैं, जैसे Indian plate, Arabian plate, Nazca plate, Cocos plate, Juan de Fuca plate, ठीक है, स्कॉसिया प्लेट, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेट्स हैं। ठीक है, फिलिपाइनो प्लेट, ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेट है, जुआन दी फूका, Juan de Fuca plate, Cocos plate, Nazca plate, Scotia plate, Arabian plate, Indian plate, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट माइनर प्लेट्स हैं, इसी तरह की ट्वेंटी माइनर प्लेट्स हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया प्लेट्स क्या होता है और, और कितने टाइप्स की प्लेट्स होती हैं। उसके अलावा जब ये प्लेट्स आप देखोगे, इन प्लेट्स का इंटरेक्शन होता है एक दूसरे से। मान लो ये हमारी यूरेशियन प्लेट है, ये हमारी इंडियन प्लेट है। ये इंडियन प्लेट का देखो एरो देखोगे इस तरफ से एक दूसरे की तरफ कन्वर्ज हो रही है। क्या हो रही है? कन्वर्ज। तो जब टू प्लेट्स आपस में एक दूसरे की ओर बढ़ती हैं, एक दूसरे से टकराती है, तो उसको बोलते हैं कन्वर्जेंस प्लेट, ठीक है, कन्वर्जेंट प्लेट, ठीक है। कहीं कहीं पर आप प्लेट्स देखोगे, प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं, जैसे ये नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, ठीक है, और इधर यूरेशियन प्लेट, यहाँ पर ये एक दूसरे से दूर जा रही हैं, तो इसको बोलते हैं divergent boundary plates, divergent boundary plates, ठीक है। और यहाँ पर क्या बोलते हैं इसे? कन्वर्जेंट बाउंड्री प्लेट्स, क्योंकि देखोगे इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट आपस में एक दूसरे से कन्वर्ज हो रही है, ठीक है, कन्वर्जेंट बाउंड्री प्लेट्स। इतना आपने समझ लिया। उसके अलावा एक प्लेट्स होती हैं जिसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्म बाउंड्री प्लेट्स। जैसे यहाँ पर देखोगे ये कोकोस प्लेट है और ये नॉर्थ अमेरिकन प्लेट है, ये स्लाइड पास्ट हो रही है एक दूसरे से, ना तो कन्वर्ज हो रही है ना ही डाइवर्ज हो रही है। क्या हो रही है? एक दूसरे के स्लाइड, ये इधर मूव कर रही है तो ये इधर मूव कर रही है, ठीक है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं? Transform boundary plates, transform boundary plates, ठीक है। चलो इतना अभी समझ में आ गया होगा। तो ये प्लेट्स जब मूव करती हैं, देखोगे, ये देखो, जैसे प्लेट्स क्यों मूव करती है, मैंने पिछले क्लास में बताया था, जो मेंटल में कन्वेक्शन सेल है वो ऊपर मूव ऊपर की ओर जाती हैं और डाइवर्ज होती हैं। तो जब ये डाइवर्ज होती हैं तो ये जो क्रस्ट है उसको थिन करने लगती हैं, और धीरे धीरे क्रस्ट इतना थिन होने लगता है कि धीरे धीरे जो मेंटल से मैग्मा है वो बाहर लावा के फॉर्म में आने लगता है, और ये लावा फिर डिपॉजिट होने लगता है। एक एंड पे ऐसा होता है और दूसरे एंड पे जहां पर यह क्या है, डाइवर्जिंग लिम्ब है, डाइवर्ज मतलब अलग अलग दिशाओं में जा रहे हैं, वहां पर ऐसा होता है, ठीक है। और जहां पर कन्वर्जिंग लिम्ब लिम्ब होती है, एक तरफ से इधर आ रहा है, एक तरफ से लिम्ब, लिम्ब कौन सी, कन्वेक्शन सेल की लिम्ब, वहां पर क्या होता है, दो प्लेट्स आपस में क्या होती है, कन्वर्ज होती हैं। और जो हैवी प्लेट होती है, तो देखो ये वाली हैवी प्लेट है, ओशनिक प्लेट क्या होती है, हैवी होती है, वो सबमर्ज हो जाती है, सबडक्ट हो जाती है under under the continental plate, क्योंकि वो हैवी होती है, जो हैवी होती है वो सबडक्ट कर जाएगी। अब देखो यार, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स और ओशनिक प्लेट्स किस तरह से हम डिसाइड करते हैं। जब मेजर रीजन किसी प्लेट का ओशंस में पड़ता है तो उसको हम ओशनिक प्लेट बोलते हैं, और जब मेजर रीजन कॉन्टिनेंट पड़ता है तो उसको हम कॉन्टिनेंटल प्लेट्स बोलते हैं। देखिए यहाँ पर देखो, देखो जो पैसिफिक प्लेट है या फिर आप अफ्रीकन प्लेट देखो, अफ्रीकन प्लेट का मेजर रीजन है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, तो इसलिए हम इसको कॉन्टिनेंटल प्लेट बोलेंगे, ठीक है। लेकिन पैसिफिक प्लेट का जो मेजर रीजन पड़ता है वो ओशंस में पड़ता है, ठीक है ना, तो इसको हम ओशनिक प्लेट बोलेंगे। प्लेट दोनों जगह बनता है क्योंकि हमारा जो ओशंस है वो भी किसी प्लेट के ऊपर ही है, ठीक है ना, ओशनिक क्रस्ट के ऊपर ही है, ठीक है, उसके ऊपर ओशंस है, ठीक है, तो इसलिए वो उनको ओशनिक प्लेट बोलता है। ज़्यादातर हिस्सा जिसमें, जिस प्लेट्स में ज़्यादातर हिस्सा ओशंस का होता है और जिस प्लेट्स में ज़्यादातर हिस्सा कॉन्टिनेंट्स का होता है उसको हम कॉन्टिनेंटल प्लेट बोलते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब प्लेट्स का जो कन्वर्जेंस होता है, देखो जहाँ से राइजिंग लिम्स होती है और डाइवर्ज होती है उसको हम कहते हैं कि they are what we call them divergent boundary plate. इस डाइवर्जेंट बाउंड्री प्लेट्स का फीचर्स क्या होता है कि यहाँ पर mid oceanic ridge system form होता है। मिड ओशनिक रिज सिस्टम क्या होता है, जब डाइवर्ज होता है तो नीचे से मैग्मा फ्लो करता है और ऊपर आके डिपॉजिट होने लगता है पूरे अक्रॉस द लेंथ, ठीक है ना, तो इसको हम बोलते हैं मिड ओशनिक रिज सिस्टम। ये ऐसा जगह होती है जो समुद्र के अंदर नए नए लावा को मेंटल से बाहर आता है और वहां पर डिपॉजिट हो जाता है, ठीक है। ये मैक्सिमम, ये डाइवर्जेंट बाउंड्री प्लेट सिर्फ और सिर्फ ओशनिक और ओशनिक डाइवर्जेंस होता है, जब ओशनिक प्लेट डाइवर्ज होती है ओशनिक प्लेट से, ठीक है, कहीं और नहीं होता। उसके अलावा कन्वर्जेंट बाउंड्री प्लेट्स में क्या होता है, कन्वर्जेंट बाउंड्री प्लेट्स हर टाइप के होते हैं। ओशनिक ओशनिक कन्वर्जेंट हो सकता है, ओशनिक कॉन्टिनेंटल प्लेट्स का कन्वर्जेंस हो सकता है और कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट्स का कन्वर्जेंस हो सकता है। अब देखो हम पहले पढ़ते हैं, यहाँ पर आप देखो कि ये ओशनिक प्लेट है, ये वाली क्या है, ओशनिक प्लेट है, और ये वाली कॉन्टिनेंटल प्लेट है। यहाँ पर किसका किसका डाइवर्जेंस हो रहा है, सॉरी कन्वर्जेंस हो रहा है, ओशनिक और कॉन्टिनेंटल प्लेट का कन्वर्जेंस हो रहा है। ओशनिक प्लेट बनी रहती है सियाल और, और मैग्नीशियम से मैक्सिमम, और कॉन्टिनेंटल प्लेट बनी रहती है सियाल और एल्यूमिनियम से। सियाल ये इससे बनी रहती है ये, और सीमा से ये बनी रहती है ओशनिक प्लेट। तो सीमा क्या होता है, ये हैवियर होता है, थिकर, ठीक है ना, हैवियर होता है ये, और सियाल लाइट होता है। तो जो हैवी होगा वो देखो इस तरह से, जब हम दोनों में का कन्वर्जेंस होगा तो सियाल जो सीमा होगी मतलब ओशनिक प्लेट होगी वो सबडक्ट हो जाएगी, और ओशनिक प्लेट जब सबडक्ट होगी तो नीचे जाते वक्त ये मेल्ट होना शुरू होगी होगी और जब मेल्ट होगी तो इसका जो है डेंसिटी कम हो जाएगी और ऊपर एज अ वॉल्केनोज के फॉर्म में बाहर आने लगेगी, ठीक है ना। तो इस तरीके का वॉल्केनिक आर्क बनाने लगेगी जब मेल्ट होगी। उसके अलावा जो ओशनिक प्लेट में बहुत सारे सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो रखे हैं वो खुरुच के मतलब खुरच के क्या हो जाएँगे, एक तरह से ये भी डिपॉजिट होने लगेंगे ट्रेंचेस के ऊपर। ट्रेंचेस कहाँ पर आते हैं, जहाँ पर कॉन्टिनेंटल और ओशनिक प्लेट्स मिलते हैं वहाँ पर ट्रेंचेस फॉर्म होते हैं, वहाँ पर ये अक्रेशनरी वेज के फॉर्म में डिपॉजिट होने लगता है। कि मान लो जैसे कुछ है, मान लो सैंड है, सैंड को अगर हम अपने हाथ से, सैंड के ऊपर अगर हम अपना हाथ फेरेंगे तो धीरे धीरे सैंड हमारे हाथ के ऊपर इकट्ठा हो जाएगा। उसी तरह से जो सेडिमेंट्स हैं तो वो इकट्ठा हो जाते हैं ओशनिक प्लेट्स के सेडिमेंट्स, कहाँ पर, जहाँ पर कॉन्टिनेंट्स और ओशन का कन्वर्जेंस हो रहा होता है, उसी को हम एक्रेशनरी वेज बोलते हैं, ठीक है ना। बाकी डेफिनेशन के लिए आप मेरे नोट्स को रेफर कर सकते हो, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ पर हुआ है, देखोगे यहाँ पर ओशनिक प्लेट है, यहाँ कॉन्टिनेंटल प्लेट है, यहाँ का कन्वर्जेंस होने से एंडीज माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है। जो फोल्ड माउंटेन्स बनते हैं मैक्सिमम वर्ल्ड के, वो कहाँ पर बनते हैं, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज में। इनको हम बोलते हैं फोल्ड माउंटेन्स। फोल्ड माउंटेन वहाँ पर बनते हैं जहाँ पर ओशनिक और कॉन्टिनेंटल प्लेट्स कन्वर्ज कर रहे हों या फिर कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट्स कन्वर्ज कर रहे हों, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखोगे ये पैसिफिक ओशन का पैसिफिक प्लेट है ये, जो कि ओशनिक प्लेट है, ये साउथ अमेरिकन प्लेट है जो कि ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है। जब ये आपस में कन्वर्ज करती हैं तो इस तरह के एंडीज माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और इसी एंडीज माउंटेन का फॉर्मेशन क्या होता है जब क्योंकि कॉन्टिनेंटल प्लेट्स और ओशनिक प्लेट्स कन्वर्ज कर रही हैं, ठीक है। उसके अलावा होता है ओशनिक ओशनिक प्लेट्स का कन्वर्जेंस। यहाँ पर देखोगे ये दो ओशनिक प्लेट्स हैं, इनका कन्वर्जन हो रहा है, तो उनमें से कोई ना कोई एक ना एक तो हैवी होती ही है। जो हैवी होती है ओशनिक प्लेट्स में से वो सबडक्ट कर जाती है, और जहाँ सबडक्ट करती है फिर जाके मेल्ट होती होने लगती है तो वो ऊपर की ओर फ्लोट करने लगती है, ऊपर आती है, ऊपर आके डिपॉजिट होने लगती है लगती है अर्थ के सरफेस में। और इतना डिपोजिशन इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये ओशन के बाहर सरफेस आके डिपोजिशन हो जाता है। देखो यहाँ पर ओशन है, यहाँ से डिपोजिशन शुरू हुआ, फिर डिपोजिशन बढ़ा, डिपोजिशन बढ़ा, बढ़ा, बढ़ा और सरफेस पे आ गया। इसके सरफेस पे आने के बाद ये क्या बनाता है, एक आइलैंड आर्क बनाता है। जो जापान वगैरह है वो इसी आइलैंड आर्क की वजह से बना है, ठीक है ना। वो वोल्केनिक आइलैंड है, इनको बोलते हैं वोल्केनिक आइलैंड्स, ठीक है। और देखो जो हमारे हिमालयस का फॉर्मेशन हुआ है वो क्यों हुआ है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर देखोगे आप हिमालय का फॉर्मेशन क्यों हुआ है, क्योंकि इंडियन प्लेट जो कि कॉन्टिनेंटल प्लेट है और यूरेशियन प्लेट जो कि ये भी कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट है, इनका कन्वर्जेंस होने की वजह से हमारे हिमालयन का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो ये कैसे होता है, यहाँ देखोगे, अब देखो दोनों कॉन्टिनेंटल प्लेट हैं, तो दोनों जब भी दोनों कॉन्टिनेंटल प्लेट होती है तो दोनों ही लाइटर होती हैं, तो दोनों दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट होने को तैयार नहीं होता, ठीक है। लेकिन थोड़ी सी जो थोड़ी सी जो लाइट जो हैवी होती है वो सबडक्ट होने लगती है, हल्की सी सबडक्ट होती है, लेकिन वो इतनी भी सबडक्ट नहीं होती, वो ज़्यादा से ज़्यादा चालीस से पचास मीटर ही सबडक्ट हो पाती है, और इतनी ज़्यादा सबडक्ट नहीं होती कि वो मेल्ट होकर वापस सरफेस पे आ सके, ठीक है ना। मेल्ट अगर होती भी है तो वो इतना इतना ज़्यादा डेप्थ में जाके मेल्ट होती है कि वो सरफेस में वो जो क्या नाम है मैग्मा है वो नहीं आ पाता, ठीक है। तो यहाँ देखोगे थिक कॉन्टिनेंटल क्रस्ट यहाँ पर है, थिक कॉन्टिनेंटल क्रस्ट यहाँ पर है, ये दोनों का सब, सब दोनों का कन्वर्जेंस हुआ और कन्वर्जेंस होने की वजह से एक माउंटेन ज़्यादा सबडक्ट नहीं हो रहा है तो दूसरी वाली प्लेट बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर इकट्ठी होने लगती है, जिसकी वजह से माउंटेन रेंजेस बनते हैं, ठीक है ना। अरे सिंपल सी बात है, दो ये प्लेट्स हैं, दोनों को आपस में टकराया आपने और दोनों ने क्या वो माउंटेन्स का फॉर्मेशन शुरू कर दिया, क्योंकि दोनों सबडक्ट होने को तैयार नहीं, तो वो डिपॉजिट करने में लगे हुए हैं अपने सेडिमेंट्स, ठीक है ना। तो इस तरह से माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है। इंडिया का, इंडिया का भी ऐसा ही हुआ था। इंडिया करीब sixty million years ago movement शुरू किया इंडिया ने टुवर्ड्स, टुवर्ड्स यूरेशियन प्लेट, और जब ट्वेंटी मिलियन ईयर्स अगो हमारा हिमालयन का फॉर्मेशन शुरू हुआ, ठीक है। देख लेते हैं थोड़ा, ये जो मेरे नोट्स हैं मेरे पढ़ाने के बाद जरूर पढ़ लेना, कुछ डाउट्स है तो जरूर पूछ लेना, ठीक है ना, ठीक है। तो मूवमेंट ऑफ इंडियन प्लेट्स क्या हुआ था, करीब हमें पता है कि हम जब आप पहला लेक्चर देखोगे इस लेक्चर टू का पार्ट वन, तो मैंने बताया था कि पेंजिया एक सुपर कॉन्टिनेंट था जो कि ब्रेकअप हुआ 200 मिलियन ईयर्स अगो, ठीक है। और जब वो ब्रेकअप हुआ उसके बाद 40 टू 50 मिलियन ईयर्स अगो हमारा जो इंडियन प्लेट है वो यूरेशियन प्लेट से कोलाइड हुआ और हिमालय का फॉर्मेशन शुरू हो गया, ठीक है। उसके अलावा 60 मिलियन ईयर्स अगो जो डेक्कन ट्रैप, आप देखोगे जो इंडिया है हमारा, इंडिया का जो सदर्न रीजन है वहाँ पर लावा रॉक्स पाए जाते हैं, ला, लावा डिपॉजिट्स हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा, जिसको हम जो बाद में चल के ब्लैक सॉइल में कन्वर्ट हुआ और यहाँ पर कॉटन की खेती होती है, खासकर डेक्कन प्लेटू वाला रीजन। इंडिया का कौन सा रीजन, ये जो डेक्कन प्लेटू वाला रीजन है। तो ये कैसे फॉर्मेशन हुआ था, दरअसल ये हॉट स्पॉट्स की वजह से फॉर्म हुआ था। हॉट स्पॉट्स क्या होते हैं, हॉट स्पॉट्स वो रीजन होते हैं जैसे ये मेंटल है, मेंटल के ऐसे रीजन जो बहुत ज़्यादा वार्म अप हो चुके हैं और इतने ज़्यादा हॉट हो चुके हैं कि वो धीरे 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 सरफेस में अपने आप आने लगते हैं। ये लिम्स फॉर्म नहीं करते, इतने ज़्यादा है कि सीधे एक जगह पर लिम्स सीधे सीधे सरफेस पर आने लगते हैं। और ये पर्टिकुलर अभी अभी जब भी कोई भी कॉन्टिनेंटल प्लेट या कोई भी ओशनिक प्लेट इनके ऊपर से गुजरती है तो ये लावा क्या करता है, ये मैग्मा क्या करता है, सरफेस में आके लावा में डिपॉजिट होने लगता है। तो जब इंडियन प्लेट जहाँ पर अभी सेशल्स है, सेशल्स क्या है, एक, एक कंट्री है मेडागास्कर के पास, इंडियन ओशन में, ठीक है ना, मेडागास्कर से थोड़ा दूरी है, मॉरिशस के पास है मेनली, ठीक है। तो इस समय सेशल्स जो कंट्री है वो किस तरह से फॉर्म हुई है, वो इसी हॉट स्पॉट से जो मैग्मा निकल रहा है और बाद में सरफेस में आके लावा के फॉर्म में डिपॉजिट हो रहा है प्लेट्स को क्रॉस करके, इसकी वजह से ये सेशल्स बने। और जब इंडियन प्लेट इसके ऊपर से गुजर रही थी, इस, इस हॉट स्पॉट्स के ऊपर से गुजर रही थी, तो इसमें क्या हुआ, नीचे से हॉट मैग्मा आया, इंडियन प्लेट को क्रॉस करके ऊपर सरफेस में आके उसने ब्लैक लावा, पूरा लावा डिपॉजिट कर दिया, ठीक है। होपफुली आपको समझ में आया होगा, थोड़ा रेफर कर लीजिएगा इंटरनेट का, और बाकी कुछ डाउट्स होगा तो क्लास में पूछ लीजिएगा।